अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. और आज के इस वीडियो में आपको Capital Smart City Overseas East Sector E के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। सेक्टर ई में ओवरऑल डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। वैसे तो सेक्टर ई में ओवरऑल कोई रैपिड चेंजेस नहीं आए जिसको मैं एक्सप्लेन कर सकूँ इस वीडियो में, बट ओवरऑल समराइज़ करने के लिए कि जिन मेंबर्स ने मुझे बार बार कॉल करते हैं sector E, sector F, sector G, sector H का पूछने के लिए, तो ये वीडियो एंड ऑफ जुलाई 2022 की है ताकि आपको बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो सके इस वक्त साइट पे ओवरऑल डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। तो सेक्टर ई की हम डेवलपमेंट की अगर बात करें तो सेक्टर ई की डेवलपमेंट जहाँ पे दो महीने ढाई महीने पहले पॉज हुई थी, वहीं पे आज डेवलपमेंट स्टैंड करती है। उसमें कोई बहुत ज़्यादा मैसिव चेंजेस नहीं आए जिसमें आप कह सकें बहुत ज़्यादा ओवरनाइट चेंजेस आ गए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। चूँकि दो ढाई महीने मानसून का स्पेल चल रहा था, बारिशें हो रही थी, तो उस वजह से काफ़ी ज़्यादा साइट पर डेवलपमेंट स्लो हुई थी। अभी इस साइट पर दोबारा मशीनरी ऑपरेशनलाइज होना शुरू हुई है। मशीनरी मोबिलाइज होने के साथ साथ अब साइट पर जितने वर्कर्स काम करते हैं, जितने ओवरऑल लोग काम करते हैं साइट पर, उनकी वो भी काफ़ी ज़्यादा मोबिलाइज हुए हैं। तो अब साइट पे आपको आने वाले दिनों में होपफुली, अभी चूँकि बारिशें रुक गई हैं और अभी नेक्स्ट वीक एक स्पेल है बारिशों का, लेकिन वैसे ओवरऑल देखा जाए तो अभी by the end of August, September, October, अब तीन चार महीने मजीद कोई बारिशें नहीं हैं, तो इस वजह से साइट पे काफ़ी ज़्यादा रैपिड पेस में डेवलपमेंट होने के चांसेस हैं। जो आपको घर नज़र आ रहा है सेक्टर ई में, ये तमाम के तमाम घर जो हैं पाँच मरला के हैं और इसके पीछे कुछ आपको जो ग्रीन पार्ट नज़र आ रहा है, रॉ लैंड नज़र आ रही है, और उसके साथ फिर पीछे कंस्ट्रक्शन नज़र आ रही है। ये वाला पार्ट भी दोनों ब्लॉक ई के ही पार्ट है, ब्लॉक ई में ही सारा लोकेटेड है। ब्लॉक ई कुछ पार्ट जो है वो लैंड का लिटिगेटेड है, बाकी तमाम के तमाम लैंड क्लियर है और वहाँ पे डेवलपमेंट भी अपनी पेस से हो रही है। ब्लॉक ई की अहमियत कुछ इस लिहाज से भी है कि ब्लॉक ई के बिल्कुल अपोजिट साइड पे overseas east Harmony Park block है, जिसकी सोसाइटी ने 40% पेमेंट लेने के बाद बैलेटिंग की थी, तो वो वाले प्लॉट वहाँ पे आते हैं। तो उस साइड की मैं इंशाल्लाह ट्राई करूँगा कि आने वाले दिनों में उसकी भी वीडियो बना दूँ, ताकि मेंबर्स को दोबारा जिस तरह पहले एक फॉलोअप मिलता था साइट की डेवलपमेंट के लिहाज से, उस तरह रेगुलरली एक फॉलोअप मिलता रहे कि ओवरऑल इन्वेस्टमेंट की क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं या उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। तमाम की तमाम अपडेट्स आपको इस वीडियो की मदद से मिल जाएंगे, जिसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि आने वाले दिनों की तमाम अपडेट्स आप हासिल कर सकें। Again back to the topic, sector E की डेवलपमेंट की बात करें तो सेक्टर ई की डेवलपमेंट में जैसे वीडियो के स्टार्ट में बात की, nothing major change in sector E, same उसी तरह है। हाँ, डेवलपमेंट वाइज जो विलास की कंस्ट्रक्शन है दोबारा से रिज्यूम हुई है, तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में दो तीन महीने में इसमें मैसिव चेंजेस नजर आएंगे। फॉर द टाइम बीइंग ना सेक्टर ई के, ना सेक्टर सी के, ना सेक्टर बी के विलास में कोई बहुत ज़्यादा मैसिव चेंजेस आए हैं, क्योंकि कंस्ट्रक्टेड प्रोडक्ट है। और दूसरा सवाल ये होता है कि इसकी डेवलपमेंट, इसकी बैलेटिंग कब होगी, तो बैलेटिंग के हवाले से सोसाइटी ने भी कोई एग्जैक्ट डेट नहीं दी। उम्मीद करते हैं कि सोसाइटी आने वाले दिनों में जल्दी ही इसकी डेट भी अनाउंस कर दे, ताकि जिन मेंबर्स ने बैलेटिंग का वेट किया हुआ है उनको उनके प्लॉट नंबर या विलास नंबर एलोकेट हो सके। So viewers, this was it from today. अगर आप capital smart city, Lahore smart city booking के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।